Common entrance test for सन 2021-22 को लेकर पांच बड़ी बातें सामने आ रही है। इस वीडियो में हम आपको पांच पॉइंट बताने की कोशिश करेंगे कि एक्चुअल में कॉमन टेस्ट एंट्रेंस टेस्ट है क्या और आपको किस तरीके से अपने आप को तैयार करना है, इसके क्या सिलेबस है, क्या पैटर्न है, किस टाइप से इसका पेपर होगा एंड अगेन कौन कौन से स्टूडेंट्स इसमें पार्टिसिपेट करेंगे, इवन कौन कौन सा यूनिवर्सिटी भी इसके अंदर आएगी। सो वीडियो एंड तक देखिए, मैं इसको डिटेल में समझाने की कोशिश करूँगा एंड बहुत ही कम टाइम में। सबसे पहले अगर हम बात कर ले, जो ऑल ओवर इंडिया में अभी यूनिवर्सिटी है वो 54 है और इन 54 यूनिवर्सिटी में एडमिशन का मेरे ख्याल से तीन प्रोसेस था। तीन प्रोसेस में सबसे पहला जो प्रोसेस होता था वो था कुकेट मेथड से। इसमें स्टूडेंट्स एंट्रेंस एग्जाम देते थे और बीस से बीस से पच्चीस यूनिवर्सिटी ऐसा है जो इसके अंदर कुकेट मेथड के थ्रू एग्ज़ाम्स लेते थी और उसके बाद स्टूडेंट्स का सिलेक्शन होता था। फिर एक सेकंड बॉडी है जिसका नाम एनटीए है, नेशनल टेस्टिंग एजेंसी। इसके अंदर क्या है कि ये सीबीटी मेथड से ये एग्ज़ाम्स लेती है, कंप्यूटर बेस्ड मेथड से। इस वजह से इसके अंदर ट्रांसपेरेंसी बरकरार है और ये गवर्नमेंट की बॉडी है। इवन कुकेट भी जो है वो गवर्नमेंट की बॉडी है, लेकिन ये एक ट्रांसपेरेंसी के लिए जाना जाता है। और अभी करंट में JNU और DU के कुछ कुछ कॉलेजेस के लिए एग्ज़ाम्स हुआ करते हैं। तो अब फाइनली ऐसा है, गवर्नमेंट ने जिस तरीके से मेमोरेंडम तैयार किया है उससे तो अब ये क्लियर हो रहा है अब कि अब आप टोटल जो 54 यूनिवर्सिटी है इंडिया में, उन सबका जो एग्ज़ाम जो है वो अब अब एनटीए ही लेगी। थर्ड थिंग ये कि ये भी अब अदर जो रिमेनिंग यूनिवर्सिटी हो गए, जैसे लाइक अगर हम कुछ इंपॉर्टेंट यूनिवर्सिटी का नाम ले लें, जिसमें सबसे पहले JMI, AMU and BHU, ये क्या है, ये लोग खुद अपना एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट कराते थे। इन तीनों यूनिवर्सिटी की खासियत यही है कि क्लास सिक्स से लेकर के नाइन्थ का, एलेवेंथ का, इवन डिप्लोमा का भी क्लासेस ये लोग कंडक्ट कराती थी और इनका एंट्रेंस एग्जाम होता था। तो इस वजह से ये तीनों यूनिवर्सिटी काफ़ी अब इस यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स भी थोड़ा सा प्रॉब्लम में आ गए हैं, नो डाउट, क्योंकि जब एनटीए लगी तो थोड़ा क्लियर नहीं पता चल पा रहा है कि आगे का स्ट्रैटेजी किस टाइप से होगा, किस तरीके से अपने आप को तैयार करना होगा। तो खैर, अगर इस आर्टिकल को सही से पढ़ा जाए और समझने की कोशिश किया किया जाए बिल्कुल फाइनल पॉइंट पे, तो कुछ बातें बड़ा क्लियर आएगा। सबसे पहले हम यही जान लेते हैं कि इसका एग्ज़ाम किस तरीके से होगा। एक तो सबसे पहला सीबीटी मेथड और दूसरा इनका अगर हम सिलेबस की बात करें तो दो चीज़ें बड़ा कॉमन है, वो इसके बारे में बताते हैं हम आपको। एक तो सबसे पहले आपका एप्टीट्यूड टेस्ट होगा और दूसरा जो होगा वो सब्जेक्ट स्पेसिफिक टेस्ट होगा। एप्टीट्यूड टेस्ट एप्टीट्यूड टेस्ट में आपका जो पेपर्स जो आएंगे वो वर्बल आएंगे, क्वांटिटेटिव, लॉजिक एंड रीजनिंग आएंगे। सेकंड थिंग, आपका एस्पिरेंट जो भी ये स्टूडेंट देना चाह रहे हैं, जैसे BA pol science, sociology, psychology, geography के लिए अगर कोई स्टूडेंट्स एंट्रेंस एग्जाम देना चाहता है कोई एक पेपर के लिए, तो उनको उसी पेपर में, लाइक अगर बीए पोल साइंस का देना चाहता है तो वो बीए पोल साइंस को अच्छे से तैयार करना होगा। अगर कोई बीएससी केमिस्ट्री, बीएससी फिजिक्स के लिए देना चाहता है और भी बीएससी पेपर्स के लिए, तो अगर किसी खास पेपर में देना चाहता है तो उसी पेपर के लिए वो प्रिपरेशन करना होगा। तो अब यहाँ से तो चलिए ठीक है, समझ में आ जाता है कि हाँ पेपर जो हो गए ये दो टाइप से रहेंगे, एक एप्टीट्यूड टेस्ट, दूसरा सब्जेक्ट स्पेसिफिक। लेकिन अब सवाल ज़रूर होता है कि कौन-कौन से स्टूडेंट्स को पार्टिसिपेट करना होगा और कौन-कौन सी यूनिवर्सिटी अब पार्टिसिपेट करेगी एनटीए के अंदर। ध्यान रहे जो नोटिस है उस हिसाब से जो आ, उस हिसाब से अगर देखा जाए तो करंट में जो इंडिया में जो यूनिवर्सिटी टोटल है 54 है, उसमें आपका AMU, Jamia, JNU, BHU, DU, AU करके ये सारा यूनिवर्सिटी इंक्लूडेड है। तो अब ये बड़ा क्लियर हो जाता है कि नेक्स्ट ईयर यानी सेशन 2021 से आपका जो एंट्रेंस एग्जाम जो लेगा वो एनटीए लेगा, लेकिन ये सारी यूनिवर्सिटी का लेगा, ऐसा नहीं कि जामिया छूट जाएगा या BHU, DU छूट जाएगा। लेकिन अब सवाल होता है कि किन किन कोर्सेज के लिए होगा, एक तो ये भी सवाल होता है, ठीक है ले रहा है तो कौन कौन से कोर्सेज का होगा। तो अगर नोटिस के हिसाब से, अगर आर्टिकल के हिसाब से अगर हम देखेंगे तो इसमें सिंपली अगर पढ़िए, एडमिशन फॉर 2021-22 for UG programme in central university based on the test, यानी ये चीज़ यूजी का मतलब होता है अंडर ग्रेजुएट, इसका मतलब जितने भी बैचलर कोर्सेज हैं वो यूजी के अंदर आते हैं। तो उस हिसाब से देखा जाए तो यूजी कोर्सेज के लिए सिर्फ कहा गया है। अभी तक कहा देखा जाए तो ना पीजी के लिए बोला गया और ना ही जो नाइन्थ के लिए, एलेवेंथ के लिए, डिप्लोमा के लिए जो भी यूनिवर्सिटी एग्जाम्स कराती थी, ये कहने की अभी यूनिवर्सिटी के हाथों में ही है। आपका सिर्फ यूजी का जो है, यूजी के लिए जो स्टूडेंट तैयारी करना चाहते थे वो जो है अब आपका एनटीए के पास चला गया है। सो आई होप बहुत हद तक आपका ये डॉट जो है वो क्लियर हो गया होगा। अब हम फाइनली रिजोल्यूशन पे आते हैं। बस यही कि अभी तो वेट ही करना होगा अपकमिंग सिचुएशन के लिए, क्योंकि अपकमिंग, क्योंकि ये भी है कि with in a month, with in one month ये कंप्लीट, जो कह सकते हैं मेमोरेंडम तैयार कर लिया जाएगा कि किस तरीके से आपका सिलेबस होगा, एग्ज़ाम कैसे होंगे, वो सारी चीज़ें तैयार कर लिया जाएगा। तो फिलहाल यही मैं कह सकता हूँ कि इस यूट्यूब चैनल पर आप बने रहिए। जैसे ही कोई यूजीसी की ओर से या एनटीए की ओर से अपडेट आता है मैं अपडेट कर दूंगा। और अभी के हिसाब से मैं यूजी, यूजी के स्टूडेंट्स को यानी अंडर ग्रेजुएट स्टूडेंट्स को मैं अवेयर करना चाहूँगा कि आप अपने को तैयार करिए, एप्टीट्यूड और सब्जेक्ट स्पेसिफिक के बेस पे अपने आप को तैयार करिए। अगर जैसा भी होगा, अगर इम्प्लीमेंट होना भी होगा 2021 में तो भी पता चल जाएगा, नहीं होना होगा तो भी पता चल जाएगा। तो फिलहाल अपने आप को इस देखिए एक चीज़ बड़ा साम क्लियर हो जाता है अब कि अब हम किसी भी एंट्रेंस एग्जाम को तैयारी करते थे तो उसमें कुछ चीज़ बड़ा कॉमन था, verbal, verbal quantitative logic and reasoning हर कोई पढ़ता था, इंग्लिश से भी पढ़ता ही पढ़ता था। उसके बाद तो हम लोग सब्जेक्ट स्पेसिफिक ना करके हम लोग हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमी, पॉलिटी सब पढ़ा करते थे। तो अब कहीं ना कहीं ये एक चीज़ बड़ा नॉर्मल दिख रहा है कि कोई एक ही पेपर को उसमें पढ़ने की ज़रूरत है। तो फाइनली जैसा कोई अपडेट आता है मैं अपडेट कर दूंगा। सो आई होप आपके जो, जो भी डॉट्स थे वो क्लियर हो गए होंगे। अब बस यही है कि इसमें एक चीज़ और एट द एंड में यही बोल दें कि 54 यूनिवर्सिटी में जिस एक ही फॉर्म फिल करना होगा और एक ही फॉर्म के बेस पे आपको कोई भी एक यूनिवर्सिटी मिल सकता है। ये डिपेंड करेगा आपने कितना अच्छा मार्क्स स्कोर किया है। बस यही है। Thank you for watching this video. इन सारे यूनिवर्सिटी से अपडेटेड रहने के लिए इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching this video.